हेलो दोस्तों, ये लैपटॉप है Asus K15 OLED laptop and Vivobook four fifteen series का ये लैपटॉप है। और मैं इसको यूज़ करते हुए छः महीने से ज़्यादा स्पेंड कर चुका हूँ। एंड इस वीडियो में मैं बहुत काफ़ी हद तक क्लियर कट बात करूँगा कि किन लोगों के लिए ये लैपटॉप वर्थ है और किन लोगों को इस लैपटॉप से दूर रहना चाहिए। कोशिश करूँगा कि साफ-साफ बात करूँ ताकि आपके डाउट्स क्लियर हो सकें। फिर भी अगर कुछ रह जाता है तो हम कमेंट्स में डिस्कस कर सकते हैं एज़ ऑलवेज़। तो ये है लैपटॉप। अगेन बहुत सारे वीडियोस में मैं शो कर चुका हूँ, अगेन मैं दिखा रहा हूँ। दिखने में बहुत ही प्यारा लगता है और बढ़िया स्लीक लुक आता है। कंस्ट्रक्शन पूरा प्लास्टिक है लेकिन लगता मेटल जैसा है। ओके, तो दोस्तों इसी के साथ शुरुआत करते हैं कि जो लोग बहुत ज़्यादा अगर रफ़ यूज़ करते हैं अपने लैपटॉप को, बहुत ज़्यादा रफ़, तो उनको थोड़ा सा इस लैपटॉप को ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि ये मेटल बिल्ड नहीं है, ये प्लास्टिक बिल्ड है। तो नॉर्मल यूज़र के लिए it's not an issue, but अगर जो लोग बहुत ही ज़्यादा इधर उधर फेंक देते हैं या बहुत ही ज़्यादा कहीं भी रख देते हैं तो उनके लिए थोड़ा सा इशू हो सकता है, उनको मेटल बिल्ड की तरफ जाना चाहिए। ठीक है। देन दूसरी बात मैं अगर करूँ किन लोगों को ये लैपटॉप नहीं लेना चाहिए, तो पहले हम बात कर लेते हैं किन लोगों को नहीं लेना चाहिए। ओके, तो पहली चीज़ तो जो थोड़ा सा ज़्यादा बहुत ज़्यादा रफ़ यूज़ करते हैं उनको नहीं लेना, नहीं लेना चाहिए। दूसरी चीज़, जो लोग चाहते हैं गेमिंग करना चाहते हैं ना, जो हार्डकोर गेमर्स हैं, उनको इस लैपटॉप से दूर रहना चाहिए क्योंकि ये लैपटॉप एच डी सेटिंग पर ही गेम्स को प्ले कर पाता है और उसमें भी एच डी सेटिंग्स पर भी कभी-कभी फ्रेम ड्रॉप्स देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, तो और फुल एच डी पर तो आप भूल ही जाइए, आपको बहुत ज़्यादा अटकेगा कोई सा भी आप गेम्स खेलेंगे। जैसे मैंने वैलोरेंट खेला था, जी टी ए फाइव भी खेल के देखा था और वो फुल एच डी सेटिंग पर बहुत ज़्यादा अटक रहे थे, मतलब नॉट प्लेएबल थे वो, तो मैंने वो हटा दिए थे दोनों गेम्स। और अब मैं इस लैपटॉप पर गेम्स वगैरह नहीं खेलता हूँ क्योंकि इस लैपटॉप पर गेम्स खेलने का एक्सपीरियंस उतना अच्छा नहीं है। तो अगर आप हार्ड कोर गेमर हैं और आप मेनली गेमिंग के लिए ही लैपटॉप को लेने का सोच रहे हैं तो ये लैपटॉप आपके लिए नहीं है। फिर भी आप स्टिल उनके लिए, हाँ अगर मैं बोलूँगा जो गेमिंग के लिए नहीं ले रहे हैं, ले तो रहे हैं नॉर्मल यूजेस के लिए, लेकिन थोड़ा बहुत गेम खेलना चाहते हैं, उनके लिए काम दे सकता है क्योंकि सेवन ट्वेंटी पी सेटिंग पर, मतलब एच डी सेटिंग पर गेम्स को ये चला देता है और ज़्यादा लैग देखने को नहीं मिलते हैं। लेकिन अगेन फिर वो ग्राफिक्स की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं मिलती है लोअर सेटिंग पर। ठीक है, तो आ, काम चलाओ गेमिंग कह सकते हैं इसको, मतलब जस्ट जिसको थोड़ा बहुत गेमिंग करना है उनके लिए ठीक है, बाकी प्रॉपर गेमिंग के लिए ये बिल्कुल भी नहीं है लैपटॉप, ठीक है। दूसरी चीज़ अब और ये किसके लिए नहीं है, जो सोच रहे हैं एडोबी प्रीमियर प्रो में हम एडिटिंग करेंगे, या आप चाहते हैं डाविंची रिजॉल्व में हम एडिटिंग करेंगे, तो उसके लिए लैपटॉप नहीं है। चाहे आप फोर की एडिटिंग करना चाहेंगे या आप फुल एच डी में भी एडिटिंग करना चाहेंगे तो एडोबी प्रीमियर प्रो में ये नहीं कर पाएगा, क्योंकि ये जो सॉफ्टवेयर होते हैं जैसे एडोबी प्रीमियर प्रो है और डाविंची रिजॉल्व है, ये हैवी सॉफ्टवेयर हैं और इनको चलाने के लिए ये लैपटॉप में उतना पावर नहीं है, ठीक है। तो वो सॉफ्टवेयर ही लैग करते हैं इसमें चलाने में, तो चाहे आप फोर के एडिटिंग करें या फुल एच डी एडिटिंग करें, दोनों में ही वो अटकेगा। फिर आप पूछेंगे फिर आप एडिटिंग करेंगे कैसे इस लैपटॉप में? इसके लिए आपको इस लैपटॉप के हिसाब से एडिटिंग सॉफ्टवेयर चूज़ करना पड़ेगा। जैसे इसमें शॉर्टकट आता है, एक ओपन सोर्स एडिटर है, उसमें आप फुल एच डी एडिटिंग अच्छे से कर सकते हैं, हो जाता है। And V S D C, open shot, इस तरीके के कुछ लाइट जो सॉफ्टवेयर होते हैं वैसे सॉफ्टवेयर इसमें अच्छे से चल जाते हैं। एंड फिल्मोरा भी चल जाता है। तो तो मेन चीज़ ये है कि आपको इसके हिसाब से सॉफ्टवेयर लाइट चूज़ करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप एडोबी प्रीमियर प्रो आप करना चाहते हैं यूज़ इसमें, तो आपको ये लैपटॉप नहीं लेना चाहिए, सीधी सी बात ये है। Now next चीज़, फ़ोटोशॉप का आपको बहुत ज़्यादा यूज़ है, अगेन आप इसको मत लीजिए क्योंकि फ़ोटोशॉप को ये ठीक से हैंडल नहीं कर पाएगा, ठीक है। अब और किसको नहीं लेना चाहिए देखो, और सोचते हैं, एडिटिंग हो गया, गेमिंग हो गया, एंड हाँ, अगर आप बहुत ज़्यादा ऑन the go रहते हैं, मतलब आप हमेशा मूव करते रहते हैं, जैसे आप लैपटॉप लेके निकल गए हैं और आप हो सकता है अगले दिन तक आप घूम ही रहे हैं, तो ऐसे सीन में ये लैपटॉप आपके लिए नहीं है क्योंकि इसकी बैटरी लाइफ इतनी नहीं है। उस केस में आपको मैकबुक एम वन वाला इस तरीके का लैपटॉप लेना चाहिए जिसकी दस घंटे के आसपास बैटरी लाइफ होती है। तो इसकी बैटरी लाइफ ऐसी है कि लगभग अराउंड एवरेज बोलूँगा मैं चार घंटे के आसपास इसकी बैटरी लाइफ होती है, ठीक है। तो उस हिसाब से अगर आप हमेशा ऑन the go रहते हैं, आप ज़्यादा मूव करते हैं लैपटॉप को साथ में लेके, तो ये लैपटॉप उतना ठीक नहीं रहेगा, आपको ज़्यादा बैटरी बैकअप वाला लैपटॉप लेना चाहिए, ठीक है। तो आप चार घंटे के हिसाब से लेके चलिए। एंड और बात करें अगर और क्या हो सकता है, हम्म, और कोई चीज़ मुझे याद करने दो, ऐसा कोई इशू।
बस दोस्तों, बस यही चीज़ें थी जो मैंने बताई, इन लोगों को ये लैपटॉप नहीं लेना चाहिए। अब बात करते हैं किन लोगों के लिए लैपटॉप ओके है, जो लोग ले सकते हैं लैपटॉप, वो भी मैं आपको अब बता देता हूँ, ठीक है। सबसे पहली चीज़, आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं और आपको सिंपली पीपीटी बनाने के लिए, डॉक्यूमेंट्स एडिट करने के लिए, पढ़ने के लिए, पीडीएफ्स वगैरह पढ़ने के लिए, इन सब चीज़ों के लिए अगर आपको लैपटॉप चाहिए तो ये ये लैपटॉप आपके लिए परफेक्ट है। ये सारी चीज़ें ये अच्छे से कर सकता है। नाउ और दूसरी चीज़, अगर आप बहुत ज़्यादा मूवीज़ देखने का शौक़ रखते हैं, आपको मूवीज़ देखना अच्छा लगता है, तो ये लैपटॉप आपके लिए अच्छा है क्योंकि इसमें कलर्स वगैरह बहुत अच्छे से देखने को मिलते हैं और ये एच डी आर सर्टिफाइड इसका डिस्प्ले है, तो वो भी अगर कहीं इनेबल है नेटफ्लिक्स या अमेजन प्राइम वगैरह में, तो आप उसका भी मज़ा ले सकते हैं। तो मूवीज़ वगैरह या वीडियोस वगैरह यूट्यूब पर देखने के लिए ये बहुत अच्छा लैपटॉप है क्योंकि स्क्रीन की क्वालिटी बहुत अच्छी है। मैं आपको दिखाता हूँ स्क्रीन की क्वालिटी, इसका फुटेज वगैरह दिखाता हूँ। और इसकी <clears throat> अब ये क्वालिटी इंटरनेट पे भी डिपेंड करती है कि कितना आपको इसमें रेजोल्यूशन मिल सकता है। बाकी सपोर्ट ये फोर के तक करता है। और अगर आपके पास इंटरनेट अच्छा है तो ऑब्वियसली अच्छा वीडियो क्वालिटी देखने को मिलेगी, इंटरनेट अच्छा नहीं है तो डेफिनेटली ये लैग करेगा, ठीक है। तो दोस्तों मूवीज़ की बात हो गई। अब नाउ इसके बाद अगर आप चाहते हैं एक ऐसा लैपटॉप जो कि बजट में हो और आपके डे टू डे टास्क कर सके और जिसका स्क्रीन भी टॉप नॉच हो, OLED स्क्रीन हो, तो पैंतालीस छियालीस हज़ार के आसपास, इसके अलावा और कोई भी ऑप्शन नहीं है, यही एकमात्र ऑप्शन है आपके पास। तो इस केस में भी यही लैपटॉप आपके लिए अच्छा है, ठीक है। नाउ अगेन अगर मैं एक और चीज़ बताऊं कि आप क्या चाहते हो कि आपके पास एक, एक ऐसा लैपटॉप हो जो कैजुअल यूज़र्स में काम आ सके, आप उस पर बहुत लाइट गेमिंग भी कर सको एंड उस पर आप मूवीज़ भी देख सको, डॉक्यूमेंट्स एडिट कर सको, म्यूज़िक सुन सको एंड टाइपिंग एक्सपीरियंस भी जिस पर अच्छा हो, टाइपिंग क्योंकि इसका अच्छा है, इसके की प्रेस करने में अच्छा लगता है, स्मूथ टाइपिंग एक्सपीरियंस मिलता है, तो इन सब के हिसाब से भी ये लैपटॉप परफेक्ट है। तो I hope आपको थोड़ी बहुत क्लियरिटी मिली होगी कि ये लैपटॉप किसके लिए है। और लास्ट में मैं अगर इसका कंक्लूज़न निकालूं तो कंक्लूज़न सिंपली ये है कि ये ये लैपटॉप बहुत ही मतलब कैजुअल यूज़र के लिए बनाया गया है। किसी भी फील्ड में ये लैपटॉप मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम करके देगा, पर सभी फील्ड में थोड़ा-थोड़ा काम करके आपको दे देगा। तो आप बहुत ही कैजुअल यूज़र हैं, आपको कोई चीज़ स्पेशली नहीं करनी पड़ती, जैसे कि आप कोई बहुत ज़्यादा फ़ोटो एडिटिंग नहीं करना चाहते हो फ़ोटोशॉप वगैरह में, बहुत ज़्यादा वीडियो एडिटिंग के हैवी सॉफ्टवेयर नहीं चलाते हो, और नॉर्मल सॉफ्टवेयर्स में आप काम कर लेते हो and full H D, and आपको जस्ट मूवीज़ देखने का शौक़ है, वीडियोज़ देखने का शौक़ है, थोड़े बहुत पीपीटी बनाना है आपको, फ़ोटो एडिटिंग करना है, तो ही आपके लिए अच्छा ये लैपटॉप है, ठीक है। एंड स्ट्रिक्टली अगेन मैं बोलूँगा, प्रोफेशनल एडिटिंग के लिए ये लैपटॉप नहीं है, प्रोफेशनल गेमिंग के लिए ये लैपटॉप नहीं है, एंड पोर्टेबिलिटी के हिसाब से ये ठीक है, बट ऑन द मूव अगर आप ज़्यादा रहते हैं तो बैटरी लाइफ उतनी नहीं है इसकी, चार से पाँच घंटे मैक्सिमम मान के चलिए। तो यही सब था। I hope आपको अब पता चल गया होगा कि ये लैपटॉप आपके लिए है या नहीं है। एंड अब अगर कुछ लोगों की हायर डिमांड्स हैं तो मैं बोलूँगा इसके आप राइजन वेरिएंट में जा सकते हैं, या हायर वेरिएंट्स हैं जो उनमें जा सकते हैं, जैसे आई सेवन में जा सकते हैं, तो वो में भी आपके लिए बेटर हो सकते हैं। पर ये i3 वाला तो बहुत ही नॉर्मल यूजेस के लिए है, ठीक है। अब एक और क्वेश्चन मुझे हर जगह सुनने को मिलता है कि इसकी स्क्रीन जो है फ्लिकर करती है, है ना। तो मैं एक चीज़ बताऊँ, मेरे को छः महीने से ऊपर हो गए हैं इसको यूज़ करते हुए, और कभी कोई मुझे फ्लिकर वगैरह ऐसा देखने को नहीं मिला, मतलब ऐसा कोई इशू देखने को नहीं मिला मुझे देख के लगे अरे यार ये क्या हो रहा है मेरी स्क्रीन में, ऐसा मुझे कभी देखने को नहीं मिला। ऐसी कोई चीज़ जिससे मुझे रिग्रेट हो कि मैंने ये क्यों ले लिया, ऐसा कुछ नहीं। तो ये केवल आपको सुनी सुनाई बातें आपको यहाँ से देखने को मिलती हैं, किसी के फॉल्टी पीस निकल जाते हैं दो चार तो उनमें देखने को मिलती हैं, बाकी मुझे तो ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला। आपके सामने देखो मैं स्क्रीन कम ज़्यादा करके बताता हूँ, देखो ये मैं पूरी कम कर देता हूँ, देखो मैंने पूरी कम कर दी है ना, और इसमें देखो कम्प्लीटली डिम हो जाती है स्क्रीन। क्यों? क्योंकि मैं इसमें लाइनक्स चला रहा हूँ, मैं विंडोज़ नहीं चला रहा हूँ, तो इसमें ये हो जाता है ऐसा, विंडोज़ में पूरी डिम नहीं होगी। और बाकी इसमें लैपटॉप में मुझे कोई मेजर इशू देखने को नहीं मिला जिसकी वजह से मैं ये बोलूँ कि ये तो बहुत ख़राब लैपटॉप है। सारी चीज़ें इसमें बैलेंस हैं, सब कुछ ठीक ठाक मतलब चलता है, और कुछ भी ऐसा मेजर इशू नहीं है यार कि मैं बोलूँ ये डील ब्रेकर है, ऐसा कुछ नहीं मुझे इस लैपटॉप में देखने को मिला। ना बहुत ज़्यादा हीट करता है, ना बहुत ही कम बैटरी बैकअप है, एवरेज है, ना ही बहुत ही बेकार इसका कुछ साउंड है, साउंड भी एवरेज है, ना बेकार ना बहुत अच्छा। तो सब चीज़ें जस्ट बैलेंस बीच में है इस लैपटॉप में। तो एक कैजुअल यूज़र के लिए ये एक अच्छा लैपटॉप है।
हाँ, बस स्क्रीन की क्वालिटी ज़रूर एबव एवरेज है इस बजट में, ठीक है, तो वो चीज़ है। अब एक और चीज़ इसकी बहुत अच्छी है कि इसमें एक्सपेंडेबल स्टोरेज है। इसमें आप वन टू टी बी तक का वो हार्ड डिस्क लगा सकते हैं इसके अंदर। एंड इसमें आप एस एस डी भी इसकी अपग्रेड कर सकते हैं up to one T B, RAM भी इसकी बढ़ा सकते हैं, तो सब कुछ इसका आप एक्सपेंड कर सकते हैं। तो एक तरीके से ये एक फ्यूचर प्रूफ भी लैपटॉप है, आप इसको एक्सपेंड कर सकते हैं अपनी नीड्स के हिसाब से फ्यूचर में। तो मेरे ख्याल से इस बजट में ये अच्छा लैपटॉप है। इस बजट में आपको कोई भी लैपटॉप एडोबी प्रीमियर प्रो की एडिटिंग करके नहीं देगा। कोई भी लैपटॉप में कुछ एक्सेप्शनल साउंड क्वालिटी नहीं होगी। इस बजट में ऐसे ही लैपटॉप आते हैं। फिर आपको अगर इससे बेटर क्वालिटी चाहिए तो आपको साठ पैंसठ हज़ार तक का बजट करना पड़ेगा और उसके हिसाब से लैपटॉप लेना पड़ेगा। बाकी पचास के अंदर अंदर ऐसे ही लैपटॉप आते हैं। ओके, वो केवल कैजुअल यूज़ के लिए ही होते हैं। बस यार दोस्तों यही था इस वीडियो में। जल्दी दूसरा वीडियो भी बनाऊंगा। कमेंट्स में बताइए आपको कैसा वीडियो चाहिए तो वैसा वीडियो बना दूंगा। अभी के लिए बस यही, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।